नमस्कार दोस्तों जैसे कि आप सबको पता होगा कि मैंने इससे पहली वीडियो के अंदर बताया था कि आप उत्तर प्रदेश के अंदर रहते हुए रासन काड के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं मैंने उनके दोनों तरीके बने अधा ओनलाइन और ओफलाइन दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हुँ कि आप अगर उत्तर प्रदेश के निमासी है तो आपका रासन काड के लिए कर दिया है तो क्या आपका रासन काड के अंदर नम उसकी लिश्ट में जु आपके पास सबसे पहले पहुंच सके दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको उत्तर प्रदेश रासन काड़ की जो फिसल वेब साइट है तो क्या करना आपको यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर उपर देख सकते हैं त्री डोट नजर आ रहे हो ठीक है इस त्री डोट पर क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर देखिए साइड में लिखा होगा तो दोस्तों एन एफ से पर क्लिक करेंगे फिर देखें सेकेंड नजर आ रहा होगा यहां पर राष्ट्रिय खाद सुरक्षा दिनियम ठीक है एन एफ से की जानकारी संपूर्ण लिष्ट ठीक है पातरता सुची तो क्या करना इसके उपर हमें क्लिक करना होगा इसके आप क्लिक करते हैं आपके सामने लिष्ट नजर आजाएगी पूरे लिखावा नजर आजाएगा नगरी है और यहां पर ग्राम मेंडिये ठीक है आप जी चेतर से निवास करते हूं आपको सेलेट करना है तो मैं अपना ग्राम पंचायन करता हूं ठीक है और ग्राम पंचायन सेलेक्ट करने के बाद देखें यहां पर जो भी दुकानदार का जो नाम है आपके मतलब ग्राम पंचायत का उसका नाम आगए राम विलास पाठक लिखाओना ज़र ठीक है अब यहां पर देख सकते हैं गाओं के अंदर जितने भी लोग रहते हैं सब का नाम यहां पर आ चुका है तो आपका जो भी नाम है यहां पर जूम करके सर्च कर जीएगा और सर्च करके पता लगा सकते हैं कि मैंने अराशन काड के लिए प्लाइ कियाने के बाद आपका जो नाम है इस लिस्ट में जुड़ा या फिर नहीं जुड़ा ठीक है तो यह प्रकार देखा ज़त नहीं अप्रिट लिस्ट है तो काफी लोग इसमें नाम लिखा करेंगे धन्यवाद जैसे दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो के लिए दिखा दिया कि आप कैसे उत्तर प्रदूसर निवासी हैं तो कैसे हमसे अपने मतलब परिवार के मुख्या का नाम कैसे उस लिष्ट के अंदर चेक कर सकते हैं दोस्तों अगर इस बात की नोलेज हो स जो आप सब के लिए बहुत ही खास होगी और आप सब के लिए बहुत ही helpful होगी दोस्तों मिलता हूं ने टियो मैं एक अच्छी और सांदर वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिं